इस मत्boy आफ्क कर सकते हैं हैं क्या आप एक जगह से उट करके दूसरी जगह जा सकते हैं और दूसरी जगह से उट करके वापस से कहीं और जा सकते हैं यह जब आप बहुत आसान है और आप यह उसनी आज पूच रहे हैं ये बहुत बक्वास असावार आम से क्यों गज रहे हैं कि कोई वहती एक यहां से दूसरे का मूव कर सकता है तो ये जो आप मूव कर सकते हैं इसका कारण है कि आप लोको मोशन कर सकते हैं लोकाओंवोशन के लिए जरूरी क्या है आपके रिस्पेक्ट में मेरे रिस्पेक्ट में हमारे पर कितने हैं? दो अगर मैं अपनी बात करू तो विसी तर्गे से कुई जानवर होते हैं उनके पैरों के संख्या कितनी होती है? चार और वो अपने इन पैरों से मूब करते हैं तो आज हम इस टॉपिक के बारे हम बात कर रहे हैं वो कुछ उस example से match करता होगा आज हम बात कर रहे हम bacteria की bacteria की ultra structure की ultra structure में भी उसके external structure की और external structure के अंदर हम इस white board section में जिसकी बात करेंगे वो है fragula या FLAGILALUM अगर वो SINGLE नंख्या में पाया जाए जाएंगे एक की नंख्या में पाया जाएंगे तो उसे हम FLAGILALUM कहेंगे और अगर एक से अधिक पाया जाएंगे तो अब इसले उसे हम FLAGILA कहेंगे जिस तरहपाई से हमने देखा आपके prokaryotic और eukaryotic में एक major अंतर वैसा ही इक importance हो सकता है फ्लैजिला जो कि उनके lokomotion के लिए मददगार होता है और आप ये जानते हैं कि जो bacteria है it is a example of prokaryotics तो आईए कुछ बात करें उसके structure के respect में so structure के अगर आप बात करते हैं आए कि फ्लैजिला के respect में बात करते हैं structure की तो ये long होते हैं, long होते हैं, slender shape में होते हैं पत्ले होते हैं, बहुत पत्ले कितना वह आगे देखेंगे आप hair-like structure होते हैं और which is a structure, which is a cytoplasmic structure और इनका जो काम क्या है या ये किस purpose के लिए responsible होते हैं तो these are responsible for the motility of u-bacteria कुछ case में u-bacteria का मतलब बहुत है true bacteria जो actual में हम उनको आगे रखर करके gram positive या gram negative में classify कर सकते हैं आपने ये चीज़तों लगबग लगबग हर एक lecture में सुनी कि gram positive, gram negative एक काम करते हैं कि आप एक gram positive और gram negative के उपर homework ले लिजे आपको homework बनाना है अभी आपने पढ़ा नहीं है लेकिन इसका वीडियो हमारे चैनल पे है तो जो भी rough में आप समझे हैं उसको समझे है और लिखे what is the difference between gram positive और gram negative और gram staining भी और इसको attach कर दीज़े homework के link पे फिर हम बात करते हैं इसके अगले point की features की तो इनकी लंबाई आप में देखा कि long है thin है लेकिन specification कितना है जो की बहुत specific to the point question मनता है तो इनकी जो लंबाई है 3 to 5 macrometer में और इसकी जो thickness है वो बहुत पतली है और यह बहुत thin है तो इनका जो thin का एक size है वो head to add to 25 nanometer में लेकिन बहुत nanometer में वो छोड़ा बहुत पतला है तो यह अपके कुछ specific features हो गए फिर हम बात करते हैं इनके type की लेकिन यह जो type है ना वो बहुत ही मत्तरपूर्ण है आपके semester exam में तो सायज ना पुछे जाएं लेकिन वाइवा में जरूर पुछे जाएंगे और कहीं कहीं comparison exam में पक्काइस में से पुछे जाएगा तो on the basis of flagela कि उनमें flagela कितने पाय जाता है यह भी बोलना सही रहेगा on the basis of flagelum कोईकि एक संख्या या एक से अधिक होगी तो आपके respect में क्या करेंगे तो इनको basically हमने classify क्या है one यानि कि A tricus दूसरा type इसका है monotricus तीसरा type है MP tricus चौथा type है आपका low four tricus और पाच्वाँ type है आपका peritricus तो इन सब में क्या अंतर है मैं आपको दुबाय रेकाल करूंगा कहीं भी आपने अपनी जो mental candy रखी हुई है न cut करने की उसे बाहर निकालीजे उसके जर्वत है क्यों कोईकि पहला देखिए आप पहले वाले पर देखते हैं इसको होड़ाइड करें ये हैं A tricus A tricus मतलब दिखा रहा है कि उसमें फ्लैजिला नहीं है उस प्लेटिकलर सेल में देर इस एपसंस और फ्लैजिला एंड देट इस वाई इस नॉन मोटाइल क्योंकि अब फ्लैजिला है नहीं तो मोटाइल कैसे होगा उसके में मूब करने वाले और और नहीं है तो वह वूप कैसे होगा तो इस इस एक्जामपल ऑफ पैस्चुरिला यह इनका स्पैसिफिक एक्जामपल है अब इसकी कोई डियाग्राम बनाने का हो सकता नहीं तो इस तरह के से बोल सकते हैं कि इसमें कोई फ्लैजिला नहीं है दूसरा है आपका वापस से देखिए मोनो मतलब क्या होता है सिंगल एक तो ट्राइकस रिप्रेजिला यह सिंगल पोलर फ्लैजिलाम इस फाउन एक है ना इसलिए रफ डियाग्राम है और यह जो ब्लू कलर में है वह आपके फ्लैजिला यह फ्लैजिलम को रिप्रेजेंट कर रहा है इसके एक्जम्पल भी देखिए मोनो ट्राइकस का कौन सा है तो यह स्यूडो मोनास कई बार सुना है आगे भी पढ़ेंगे हम लोग स्यूडो मोनास के स समझ सकते हैं मेढक को आधक और कि एमफिज्न बीरा सकता है टो जमीन में भी रह सकता है दोनों जगर रह सकता है घ्जर्फ एक्ञामपल है दोनों साइट इसे दोनों तरप ली अगे इसल्वaking पाइड जुआ триqus two more' then two flowers on one end of the cél이케य कि किसी एक से इस तरफ दो या दो से अधिक्व ऐन पाया जाएंगे ऎए फ्लेजिल पाया जायागा तो उसे हम कहेंगे लोफो ट्रास एकजामपल के बात करते हैं तो वीब्रियो से आप बल आगे भी पढ़ेंगे आप विवरिया कॉल्डरी के फेहम में जो की कॉल्डरा कॉस करता है तो देखिये इसका सच्चा देखिए यह रहा हमारा यू बैक्टेरिया और इसके एक तरफ दो से अधिक है दो भी हो सकते हैं दो या दो से अधिक है लेकर इस तरफ नहीं ह के एंटार सर्फेस पे एक्स्टनला सर्फेस पे आप इसको फ्लैजिलम को पाएंगे और इसके एक्जामपन है इस चिरिचिया यह बहुत ही मत्रकूर है आगे भी इसके पाइप पढ़ेंगे और क्लोस्टेडियम स्ट्रक्चर देखिए यह रहा आपका यू बैक्टिरिया और इसके सर्फेस के लगबग लगबग सब तरफ आपको यह फ्लैजिलम दिखाई दे रहा है तो दिस इस अ सिंपल क्लासिफिकेशन और फ्लैजिलम चलिए सेकेंड वाइप बोर सेक्शन में इसी वीडियो के मूब करते हैं और पिली के बारे में देख करके इसके एक्टन स्टक्चर को आखरी important parts पिली और फिम्रिय से सबसे पहरे तो हमको यह जाना होगा कि खास करके किस तरह के बैक्टेरियों में क्या gram positive में क्या gram negative में किन में ज्यादतर यह चीज़े देखने को मिलती हैं तो देखे many gram negative ज्यादतर इसका मतलब यह नहीं कि सभी ज्यादतर gram negative ब उपर आपको देखने को मिलते हैं यू तो पिली और फिम्रिय दिखने में सुनने में एक जैसे लगते हैं और कई बार इन दोनों word को एक दूसरे के साथ interchangeably use किया जाता है बट इनमें थोड़ा सा distinguishable feature है जिसको हम लोग उनको अंतर कर सकते हैं तो चले सब सब पहले तो हम इ basic point यह कहता है evenly distributed over all the entire surface of the cell यानि कि यह सभी surface पे उस cell के इस bacteria के बारे में आप बात करें तो उनके cell के surface पे एकदम समान मातर में सब तरब पाया जाएगा या अगर आप इनके एक specific तरीके की बारे में बात करेंगी तो they can also occur at the pole of bacteria वह या तो किसी एक पोल यह जो हमने जोबता है था side की बात कर रहे थे उस एक पोल पे पाया जा सकता है और अगर हमने बात करूं they enable cell to adhere to surface इनका क्राम क्या है फिम्रिय करते क्या है तो they enable the cell to adhere on the surface यह cell को किसे दूसरा surface पे चिपकने पकड़ने के लिए मजबूती प्राहन करते हैं उनको support प्राइट करते हैं including the surface of other cell ना केवल surface पे बलकि अगर दूसरा भी बैक्टिरिया है तो उस बैक्टिरिया के surface पे adhere होने के लिए पकड़ने के लिए यह उनको support करते हैं फिम्रिय नंबर की बात करें जो कि एक important figure report है वो यह कहता है their number यानिकि how much how many मिलना चाहिए कि how many फिम्रिया are present तो हम इसको बोल सकते हैं may worry from few कुछ से लेकर के बहुत कुछ यानिकि several hundred per sale एक-एक sale के respect में बात करें तो आपको ज्यादा देखने को मिल सकता है यह कुछ characteristic feature हुए आपके फिम्रिय की वैसा ही कुछ important feature हम बात करते हैं पिली की दोनों में अगर आप देखेंगे important तो हमार लिए थोड़ा जादा important पड़ता है यह पिली यह क्या है पिली आर लॉंगर देन फिम्रिय लंबाई की तुलना में आपके जो पिली हैं वह आपके इस फिम्रिय से ज्यादा होते हैं Google पे आप color email search करेंगे तो थोड़ा सा अच्छे से clear कर पाएंगे और देखिए and number only one two two per sale इनका जो number था वो कुछ सेरे करके बहुत सारे सकड़ों तक जा सकते थे लेकिन पिली के respect मेंगे इनके संख्या एक या तो दो होगी per cell के respect में फिर देखिए they join bacteria cell in preparation for the transfer of DNA यह एक bacteria को तयार कराते हैं ताकि एक bacteria अपने DNA को transfer करने के लिए तयार हो सके कहां पे DNA from one cell to the another यानि कि एक DNA को एक cell से दूसरे cell पे transfer करने का काम करते हैं और यह जो DNA है वो है क्या वो तो है genetic material यानि कि पूरी की पूरी जो information है एक bacteria में वो पूरी की पूरी या depending upon the circumstances वो दूसरे type के bacteria में transfer हो रही होती है इसलिए इसको हम sex pili के नाम से भी जानते हैं कोई पूरा genetic information carry forward over our head with the help of pili so this is very important now coming to the point they are shorter यह लंबाई में छोटे होंगे thinner पतले होंगे and straighter than flagella और flagella तुला में सीधे होंगे तो इसका मतब क्या है कि अगर आप compare करना चलें तो यह shorter है जबकि fembrie longer है यह thinner है वो थोड़ा सथिक हो सकता है यह straight है जबकि यह थोड़े बहुत movement लिए हो सकते हैं तो यह major difference हुआ flagella के respect में अगर आप बात करते हैं तो क्योंकि दिखने में सेम लगते हैं तो यह सेम नहीं है flagella अलग और पेली अलग है फिर देखिए they consist of protein इस protein हम क्या बोलते हैं इनको हम बोलते है पेली यह motile नहीं होते हैं motility इनके में नहीं पाया जाएगी दूसरा when pili removed mechanically अगर इसके पीली को mechanically कोई external effort लगा कर remove कर द जाते हैं तो यह कुछ basic ही points है बहुत simple सा था इसके साथ हमने आपके excellent structure of bacteria complete किया sorry अगले वीडियो में हम बात करेंगे इनके internal structure के बारे में so friend that's all for the day thank you very much for watching this video reference है NK jam और आपका अनदना है तो इन दोनों का screenshot आपको अप त्वरजर में मिल जाएगा आप उसका screenshot भी ले सकते है thank you